दोस्तों, gout एक ऐसी स्थिति है जिसमें जोड़ों में तीव्र सूजन और दर्द होता है। यह मुख्य रूप से तब होता है जब शरीर में uric acid का स्तर अधिक हो जाता है और यह क्रिस्टल के रूप में जोड़ों में जमा होने लगता है। uric acid का उच्च स्तर गुर्दे की बीमारी और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकता है। अगर uric acid का स्तर नियंत्रित नहीं किया जाता तो gout का दर्द बहुत बढ़ सकता है और यह जीवन की गुणवत्ता को प्रभावित कर सकता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं uric acid का कारण और प्रभाव। uric acid एक प्राकृतिक अपशिष्ट उत्पाद है जो हमारे शरीर में प्यूरिन पदार्थों के टूटने से उत्पन्न होता है। प्यूरिन मुख्य रूप से मांस, समुद्री भोजन और शराब में पाया जाता है। जब शरीर इन पदार्थों को पचाता है तो uric acid बनता है, जो रक्त प्रवाह के माध्यम से गुर्दे में जाता है और मूत्र द्वारा बाहर निकलता है। यदि uric acid का उत्पादन बहुत अधिक हो या गुर्दे उसे सही से बाहर नहीं निकाल पाते तो यह शरीर में जमा हो सकता है और जोड़ों में दर्द और सूजन का कारण बन सकता है। दोस्तों, ayurveda में gout और uric acid के इलाज के लिए प्राकृतिक उपायों पर जोर दिया जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ प्रभावी आयुर्वेदिक उपाय बता रहे हैं जो बहुत ही प्रभावी और चमत्कारी है। नंबर वन, गिलोय। गिलोय को ayurveda में अमृत माना जाता है। यह शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में सहयोग करता है, जो uric acid के स्तर को control करने में सहायक होता है। गिलोय के अर्क का सेवन uric acid को नियंत्रित करने और शरीर में सूजन को कम करने में सहयोग कर सकता है। नंबर टू, अजवाइन। अजवाइन के बीज का पानी पीने से uric acid का स्तर कम होता है। इसमें मौजूद औषधीय गुण शरीर में जमा uric acid को बाहर निकालने में सहयोग करते हैं। यह गैस और सूजन को भी कम करने में सहायक है, जो gout के दौरान होती है। नंबर थ्री, नीम। नीम के पत्ते और इसकी छाल में शरीर को डिटॉक्स करने वाले गुण होते हैं। यह सूजन और दर्द को कम करने में सहयोग करता है। नीम का पाउडर या नीम की चाय का सेवन करने से uric acid को नियंत्रित किया जा सकता है। नंबर फोर, त्रिफला। त्रिफला में तीन आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ आंवला, बहेड़ा और हरड़ होती है, जो शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में सहयोग करती है। यह पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है और uric acid के स्तर को नियंत्रित करने में सहायक है। नंबर फाइव, हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन होता है, जो एक शक्तिशाली एंटी इन्फ्लामेटरी अर्थात सूजन रोधी गुण प्रदान करता है। यह जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में सहयोग करता है और शरीर से uric acid को बाहर निकालने में सहायक होता है। नंबर सिक्स, अलसी।
अलसी के बीज में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होते हैं जो सूजन को कम करने में सहयोग करते हैं। इसे सुबह के समय पानी के साथ लिया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने जीवन शैली में कुछ बदलाव करके भी uric acid और गाउट जैसे समस्या से मुक्त हो सकते हैं। जैसे नंबर वन, पानी का अधिक सेवन करें। अधिक पानी पीने से uric acid के क्रिस्टल को मूत्र के माध्यम से बाहर निकलने में सहयोग मिलती है। नंबर टू, प्यूरिन रहित आहार लें। मांस, शराब और समुद्री भोजन जैसी प्यूरिन समृद्ध खाद्य पदार्थों से बचें। अधिकतर शाकाहारी आहार लें। फल, सब्जियां और साबुत अनाज अच्छे विकल्प हैं। नंबर थ्री, वजन नियंत्रण। अधिक वजन भी गाउट की समस्या को बढ़ा सकता है। संतुलित आहार और नियमित व्यायाम से वजन control किया जा सकता है। नंबर फोर, शरीर में अधिक क्रियाशीलता। हल्का व्यायाम जैसे योग, पैदल चलना या हल्का दौड़ना सूजन और दर्द को कम करने में सहयोग कर सकता है। तो दोस्तों, गाउट और uric acid का उपचार ayurveda के माध्यम से प्रभावी रूप से किया जा सकता है। सही आहार, नियमित व्यायाम और आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का उपयोग uric acid को नियंत्रित करने और गाउट के लक्षणों को कम करने में सहायक हो सकता है। हालांकि अगर लक्षण गंभीर हो तो एक योग्य डॉक्टर से परामर्श लेना अत्यंत महत्वपूर्ण है। Thanks for watching.